सब्सक्राइब टैग टीवी यूट्यूब चैनल एंड प्रेस्ट नोटिफिकेशन पटन करंट अफेर्स के तैजिया के साथ ताहिर गोरा आपकी हिद्मत में हाजर है सब से पहले कैनिडा की तरफ से जो बात आई वो यह है कि कैनिडा फर्स्ट कन्सरेटिव पार्टी के नए उलेक्टिट प्रेजिटन्ट ने कहा कि कैनिडा फर्स्ट की बात होगी इसके साथ साथ आज के शो में बाचीत होगी भारत के इशूस पर भारत में इस वक तीन बड़े मुद्धे चल रहे हैं एक तो चाइना इंडिया का स्टेंड आफ है दूसरा मसला कोविट का सर्ज है और तीसरा मसला सोशान सिंग राजपूत की डेथ के सिलसे में जो इन्वे चकरवर्ती और उसके साथ साथ कंगना जो इस वक फ्रेंट लाइन पर लड़ रही हैं उनके आफिस को मिसमार कर दिया गया डेमॉलिश कर दिया गया बाचीत होगी यूएस ऐलेक्शन के सिलस्टा में भी और फिर पाकिस्तान में जरदारी और नवाश शरीफ को किस तरह न क्या सूर्टेहाल है उस पर भी बाचीत होगी टरंप चाइना इंडिया के फेस आफ के बारे में क्या कहते हैं इस पर भी हम बाचीत करेंगे सबसे पहले हम बाचीत शुरू करते हैं भारत के हवाले से भारत में तीन बड़े इशूस हैं इस वक एक तो चाइना इंडिया फ पौजों के बीच और ये बहुत बड़ा मसला है कोविड एक दूसरा बड़ा मसला है अब शायद पहला बड़ा मसला है इस वक भारत धीरे-धीरे दुनिया में नमबर वन पॉजिशन पर आता नजर आ रहा है अपनी इंफेक्शन के इतबार से भी और दीगर इशूस के पर वो है कंगना के घर को डेमॉलिश करने के हवाले से महराश्टरा की सरकार शिवसीना और कांग्रिस के इलाइन से जो बनी हुई है उसमें ये एक बहुत बड़ा मसला बन गया कि वो एक एक्टरस के पीछे जो डटके बोल नहीं है उस एक्टरस के पीछे पूरी की पूर सरकारी मिशीनरी लग गई है यही लग रहा है जैसे पॉलिटिक्स आफ रिवेंज है और वो जो बहादर अदाकारा है कंगना जो हर मसले पर बात करती हैं उन्होंने कहा कि इस शिवसेना कांग्रिस की सरकार में जो बंबे का हाल हो चुका है वो पी ओ के का हाल हो चुका है और उन्होंने कहा कि वो इस पर एक फिल्म भी बनाएंगी उनका घर डिमॉलिश कर दिया गया जो आफिस काम रेजिडेंस था सबसे पहले हम इस सलसा में एक वीडियो क्लिप ए एन आई की कर्टिसी के साथ देखते हैं उद्व ठाकरे तुझे क्या लगता है कि तुने फिल्म माफिया के साथ मिलके मेरा घर तोरके मुझसे बहुत बड़ा बद्दा लिया है आज मेरा घर तूटा है कल तेरा घमन तूटेगा यह वक्त का पहिया है याद रखना हमेशा एक जैसा नहीं रहता और मुझे लगता है कि तुमने मुझे बहुत बड़ा एहसान किया है क्योंकि मुझे पता थो था कि कश्मीरी पंडितों पर क्या बित्ती होगी आज मैंने महसूस किया है और आज मैं इस देश को वच्चन देती हूँ कि मैं सिफ अयोध्या पे ही नहीं कश्मीर पे भी एक पर्म बनाऊंगी और अपने देशवासियों को जगाऊंगी क्योंकि मुझे पता था हमारे साथ होगा तो होगा लेकिन मेरे साथ हुआ है इसका कोई मतलब है इसके कोई माईने है और उदव थाकरे यह जो कुरूरत यह जो आतंक है अच्छा हुआ यह मेरे साथ हुआ है क्योंकि सके माईने है जै हिंध जै महराश्क्रू कहना है कंगना का के आज मेरा घर टूटा है कल तुम्हारा गुमंड टूटेगा वो ललकार रही हैं शिप सेना के चीब मिनिस्टर महराश्टरा के चीब मिनिस्टर उने ठाक रेको और बड़ी ही गंबीर सूरतेहाल है, वो कहती है कि मैंने एरादा तो किया था कि आयूदिया पर भी एक फिल्म बनाऊंगी, वो तो बनेगी, मगर अब मैं कश्मीर की सूरतेहाल पर भी फिल्म बनाऊंगी, जब से कंगना ने कहा कि बामवे जो है, वो पी-ओ-के बन चुका ह है तो इस पर पूरे भारत में बहस चिड़ चुकी है इस वक्त भारत का मीडिया एज यूइल लेफ्ट और राइट में फिर तक्सीम है लेफ्ट के मीडिया का ये कहना है कि कंगना जो कुछ कर रही है वो एक पुलिटिकल बैक अप के साथ कर रही है उफ कोर्स उनके साथ जियों के साथ एक जल्म है कोविट की सूरते हाल है अगर कोविट की सूरते हाल भारत में ना होती तो शायद इस पर बहुत बड़े बड़े पौर्टेस लेफ्ट की तरह से हो रहे होते हैं लेकिन सूरते हाल बड़ी गंबीर है इस वक्त भारत की इन्वेस्टिगेटिव इजन्सी भी बीच में हैं जो पुलिटिसाइज नहीं हैं हो भी जाती है ये एक नैचलला पूरी दुनिया में ऐसा हो जाता है मगर वहां पे सी बी आई या इस चरह के एदारे इन्वाल्व है नॉर्कॉर्टिक कंट्रोर बोर्ट जैसे एदारे इन्वाल्व हैं जो रेलि पहले जबसे ये घर है आफिस कम रेजिडेंस जबसे है तब तक तो ये रही इन्वेस्टिगेशन नहीं हुई ऐसा काम नहीं हो अब क्यूं हो रहा है बाराल ये सब सुशान सिंग राजपूत की डैट की इन्वेस्टिगेशन के साथ ये वाकिया जुड़े हुए हैं और इस सुशान सिंग राजपूत की जो गर्फरेंड थी फॉर्मर गर्फरेंड रिया चकरवर्थी को भी अरेस्ट कर लिया गया और उनके अरेस्ट के हवाले से भी और जिस तरह उनको मंबई पॉलीस एक तरह से प्रोटेक्शन दे रिया कोट अनकोट एकॉर्डिंग रिया चकरवर्थी के लॉयर के मताबक, वो कहते हैं कि इस वक मंबई पॉलीस जो है वो इनका दूसरा गर बन चुका है, मगर अब वो अरेस्ट हो चुकी है और तीन दिन का उनका रिमान चलता है, इस स्रस्रा में सुशान सिंग के लॉयर क्या कहते हैं, रिया चकरवर्थी अर्रेस्ट कैसे होती है एक मुक्तसर सी रपोर्ट ए आनाई की कर्टिसी के साथ हादर है आज ये एफायार दर्ज कुए है बंबई पुलिस में वो एफायार मेरे सामने अभी रखा गया मैंने भी एफायार को देखा है पहली बात तो ये लग रहा है कि मुंबई पुलिस का बांदरा पुलिस सेशन रिया का सेकेंड होम जैसा है उनका दूसरा घर हो हर छोटे छोटे मौके पे भाग के वहाँ जाती है वहाँ शरण लेती है जैसे कि कोई अपने घर में शरण लेता है दूसरी बात जो बांदरा पुलिस ने एफायार दर्ज की है वो बिलकुल बेबुनियादी है बिलकुल इलीगल है और सुप्रीम कोट की ओर्डर की अभेलना है सुप्रीम कोट ने जो एफायर दर्ज करने की लिबर्टी दी थी वो सिरिफ उस लिबर्टी उसके बारे में दी थी जो उनका inquest proceeding चल रहा था जो भी 174 की proceeding ने उन्हें स्टार्ट की थी अगर उस proceeding को दौरान कोई cognizable offense अगर उनको नजर आता तो एफायर दर्ज करके वो उसको भी CBI को भेजने का उनका उत्तरदाईत था सुप्रीम कोट ने कभी भी ये लिबर्टी अक्यूज को नहीं दी थी कि वो एक आफायर दर्ज करें क्योंकि इस तरह का आफायर दर्ज होना सुप्रीम कोट के पहले कई जढ़्श में खास्कर की टी टी एंसरी के जढ़्श मीं बाद्य है एक तो को से बाद कोईबी स्टेट्मेंट अगर आपको देना है तो एक सौ बासट में उसी इफायर के अंदर आप दे सकते हैं रिया चकरवर्ती जो इस FIR के माध्यम से कहना चाह रही है वो CBI को अपने स्टेट्मेंट में दे सकती थी और CBI उस स्टेट्मेंट को अगर समझता कि हाँ इसमें कोई एहमियत है या इसमें कोई तक्थ है तो उसको CBI अपने चार्ट शीट में उसको कंसिडर करता सुषान सेंग राजपूत की डेल्स के सिस्टा में जो इन्वेस्टिगेशन हो रही है उसी कांटेक्स में उनके लॉयर जो हैं वो ये अपनी उपीनियन देते हैं दूसरी तरफ सुषान सेंग राजपूत की डेथ के सिस्टा में जो इतना बड़ा वहां पर मीडिया में चर्चा हो रहा है और इतने बड़े ड्वेल्मेंट्स हो रहे हैं कहीं पर कहा जा रहा है कि अलेजडिली ड्रग माफिया इन्वाल्व है कहीं पर कहा जा रहा है कि ब मीडिया प्रेस भारत का relatively कम वक्त दे रहा है as opposed to this case मगर इस case को भी अगर देखा जाए तो जिस तरह कंगना का residence come office demolish किया गया ये कोई Bollywood का मसला नहीं है सुशान सिंग राजपूत की death का मसला नहीं है ये वाके ही death of democracy है जो hashtag इस वक चल रहा है हैरत की बात है कि जो revenge of politics है वो इस level पर चला जाए this is sad बाराल इंडिया चाइना का जो face off है उस स्लस्रा में चाइना का अब ये कहना है कि भारत की तरफ से illegal firing की गई कोट अंकोट ट्रीटी है बहुत सालों से भारत और चाइना के मीच के गोली नहीं चलेगी हाथा पाई हो सकती है दंगा मुच्टी हो सकती है गोली नहीं चलेगी अब गोली चली है लेकिन अब भी जो गोली चली है वो भी हवाई जंग शुरू हो सकती है बरहल हम चाइना के फॉरण मिनिस्ट्री के स्पोक्सपरसन की ये स्टेट्मेंट देखते और सुमते हैं अंगा आना के वाईना के स्ट्री नहीं क। एी जोटामे लौ जोट्टिड लेडियर्थ फेक्ट् से एलिंग अईन्यात्री लंगर जोटने टॉट तॉटीयर्थिंग्स, हो वा लै रे लौटार्यान वे लोटीयर्ग टॉटो फे वेडियर्थ वीस्टेंजिजिंग्स, वा अचैश से वाometer, लेज जे ले ले लेफिए प्हुक जभी निप्जें है इस स्री। थे भी लोलीम Сनश का एप्राइब नार हुआ फ्रेजरी टरे लाक जानी जाने तैंस रही चाहां चाने इस मिभ़ाइश kinda about नायन त Karaur में दि genau ए嗎 में पापने प्रहे देख ऑने इस ढाँर फ्रॉंत भारत चाइना के इस ऐलिगेशन को रिजेक्ट करता है और भारत का यही कहना है कि चाइना का जो अग्रेसिव और एक्सपेंशनलिस्ट माइंड सेट है वो इस सारे स्टेंड आफ का भी कारण है और एग्रेशन का भी कारण है दो रोस पहले ही जब अमरीका के सदर ट्रम्प से चाइना इंडिया फेस आफ के हवाले से पूछा गया तो उन्होंने डिप्लोमेटिक स्टाइल में बात की मगर उन्होंने साफ कुल कर कहा कि वो भारत के साथ हैं प्राइमिस्टर नेंदा मोदी के साथ हैं प्रेजिड ट्रम्प क्या कहते हैं देखी और सुनिये हैं ढ sale Prime Minister Modi is a friend of mine and he's doing a very good job nothing easy "'nothin' easy,' but he's doing a very good job We're talking I mean while we're at it we're talking about China and India Pretty... going at a pretty good on the border as you know It's been very nasty It's been very nasty situation and we stand ready to help with respect to China and India if we can do anything we would कि अओई लीड दोओी साथा या न दो सुट ओंग से चौते हैं लीी का याओ्राषा है यffentlich चीना है जो थी एल श्यश्य आव्याटosis of people even understand. इस्तरा इंडिया का ही साथ देंगे क्यूंकि प्रिंस्पल्स के बेसिस पर इंडिया का जो स्टेंड है वो बिल्कुल दुरुस्त है भारत का इस वक एक और बड़ा मसला पहला मसला है दूसरा है या तीसरा है ये अब कोई तरजी नहीं रही पहला भी है दूसरा भी है तीसरा भी है वो COVID का सर्ज है बहुत मुश्कल है इतनी बड़ी population के साथ उसको control करना दुनिया की सबसे बड़ी जो populated countries हैं जिन में of course China number one है almost 1.396 million people भारत one point three two six billion people और China से stats सामने नहीं आ रहे भारत में ये फैल चुका है और भारत में अब तक जैसा कि आप सक्रीन देख रहे हैं हमारी कि इस वक्त जो confirm cases है कि वो four point three seven million confirm cases भारत में हो चुके हैं death zone जो हैं वो almost 74,000 को touch कर रही हैं अगर हम यूएस के साथ compare करें तो यूएस में अभी भी जो confirm cases हैं वो six point four three million के करीब बताए जा रहे हैं और जो deaths है 190 के से over हैं और उसके बाद भारत आ रहा है और फिर बराजील है रशिया है पेरो है और कॉलंबिया है मैकसिको है साउट अफरीका है स्पेन है आरजंटेना है चिली है एरान है यूनाइटेड केंडम है फिर फरांस है तो so on जो situation है दुनिया में कोविट की जो situation ह है वो इस वक्त काफी गंबीर है और मैं ये समझता हूं कि दुनिया को एक बार फिर इतियात की जरूरत है बहुत ज़्यदा इतियात की जरूरत है जैसा कि प्रेडिक्ट किया जा रहा था कि फॉल्स में और विंटर में सेकंड फेज आएगा अभी तक मैं तो ये शोर नही है कि नहीं हुआ उसी के ये उतार चड़ाओ आ रहे हैं तो बारा सिचुएशन काफी गंबीर है और दुनिया को इतियात की जरूरत है और यहां हमें कैनिडा में भी लग रहा है यॉर्प में भी ऐसा सूरत बन रही है अमेरिका में भी इलेक्शन की वज़ा से डिफरेंट बनती नजर आ रही है कि शायद धीरे धीरे फिर लॉक्डाउन हो मगर भारत में जतनी बड़ी पॉपॉलेशन है और जतनी बड़ी वर्किंग किलास है उसमें कॉंस्टेंटली लॉक्डाउन कर रहना इंपॉसिबल था कई हफ़ते लॉक्डाउन यह शुरू में रहा अब वो एकॉनमी को ओपन भी करना है लाइफ को ओपन भी करना है चैलिंजज भी है पैंडेमिक भी है और अब दुनिया को शायद इसी चैलिंज के साथ जीना है आते हैं अब हम पाकिस्तान की तरफ पाकिस्तान में जो सूर्टेहाल है कि जर्दारी एको जो पाकिस्तान के साब वजीर आजम थे, यूस्वर रजा गिलानी, उनको पाकिसान के एदारे नैब ने एक फर्द जुरम आइद की है, कहा है कि आप करॉप्शन में इन्वाल्व थे, नौाज श्रीफ को वैसे इश्टहारी करार दिया हुआ है, हमारे पाकिसान के स्टूडियो से टैग टीवी पा साबिक सदर और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के शरीक चेर्मन आसफ लिजर्दारी कहते हैं कि नौाज शरीफ खुज़्जमेदार है, इस तरह तो होता है, इस तरह के कामों में, फर्द जुरम आएद होने के बाद साबिक सदर आसफ लिजर्दारी जब कमरा अदाला से बाहर आए, तो सहाफी ने उन से सवाल किया कि आप पर फर्द जुरम आयत की गई और नवाज शरीफ को इश्तिहारी करार दिया गया, आप क्या कहते हैं? आसफ लिजर्दारी ने जवाब दिया कि मैंने हमेशा अदालतों का इहतराम किया है, हर बार सुर्खरू हुआ इस बारे में क्या कहेंगे? आसफ लिजर्दारी ने कहा कि नवाज शरीफ खुद जिम्यदार है, इस तरह तो होता है, इस तरह के कामों में, एक सहाफी ने साबिक सदर से सवाल किया कि शहबाज शरीफ कहते थे कि आपको सड़कों पर घसीटेंगे, क्या आपने उने माफ क चप्रा कर दिया आसफ ज़र्दारी ने जवाब दिया कि सुहासत में कभी कुछ होता है, कभी कुछ होता है. साफियों से मقتصर गुट्रॲ्ग करने के बास साबिक सदर आसफ वलेजजर्दारी इहतसाब अधालास हुगए. हمیشہ عدالتوں का एकर्ام किया, सुझ झर्वली जर्दारी कहते हैं हर बार सुर्ख रु हुआ, इस मर्तबा भी सुर्ख रु होंगा वकार हुशेंटेक टीवी पाकिस्तान इस तरह तो होता है इस तरह के कामों में आसर ली जर्दारी ने एक मिस्रा यहां पर सहाफियों को पेश किया कब ऑन्वाज शरीट के साथ ऐसा हो रहा है तो इस तरह तो होता है इस तरह के कामों में और यही बात शायद उनके अपने उपर भी मुनतबिक होती है उनके अपने उपर भी एपलाई होती है और मैं यहां पर इस मिसरे का पूरा शेर आपके साथ कोड़ करना चाहूंगा गालबन हमारे दोस्ट जनाब शुएबन अजीज का शेर है कि अब अदास फिरते हो सर्दियों की शामों में इस तरह तो होता है इस तरह की कामों में मुझे मालूम नहीं कि उनको असर फिरत वजर्दारी को ये पूरा शेर याद भी है या मालूम भी है या नहीं बहराल सर्दियां पिर आ रही है और इस तरह तो होता है इस तरह के कामों में ये पाकसान का जो अल्मिया है ये सिर्फ सियासेदानों के लिए नहीं है establishment का भी है, media का भी है, सबी अपने कर्मा में फंसे हुए हैं और फिर सब आखर में ये कहने पर मजबूर होते हैं, इस तरह तो होता है, इस तरह के कामों में इधर हमारे कैनिडा में, कैनिडा first की बात कर दी, हमारे नए कैनिडा first की बात होगी, जो अमेरिका first की बात डानल्ड टरम्प कर रहे हैं, शायद उसी एको में उन्हों ने ये बात की, इस सलसा में टैग टीवी के कैनिडा स्टूडियो में हमने एक मुक्तसर सी रपोर्ट त्यार की, देखी और सुनिया है, कैनिडा की अपोजिशन पार्टी कंसरबिटिफ्स के काईड अरीन ओटूल का कहना है, कि उनकी first कैनिडा हिक्मति हमली का मदलब معाशी खुदकेफालत चीन पर सक्ती करना है. नएक कंसरबिटिफ लीडर अरीन ओटूल का कहना है, के उनकी कैनिडा फर्स माशी हिकमत अहमली के मनसूबे से मेहनत कश खांदानों की जरूरियात को पूरा करने में मदद में लेगी और बैनल अक्वामी अमोर में चीन के खलाफ सक गीर राह त्यार की जाएगी एक इंटर्वियू के दौरान ओर टूल का कहना था कि करोना बारास से लेकर अपनी फैमिलीस तक हमें सब को देखना है जब उनसे ये पूछा गया कि उनका मौाशी मनसूबा अमरीकी सदर डॉनर टरम्प की अमरीका फर्स पॉलिसी से मुक्तलिफ होगा जिसमें सदर ने कैनिडा के स्टील और अल्मूनियम की दरामत पर मैसूलात को बढ़ाते हुए और चींग के साथ तज़ारती जंग का घास करते हुए देखा गया ओर टूल ने कहा कि ऐसा नहीं होगा एरन अटूल को अपनी लीडर्शिप मनवाने के लिए काफी मेनद करना होगी और यहां पर जो प्राइम मिनिस्टर जस्टिन टूडो के बहुत सारे जो स्कैंडल्स हैं और इनकी माइनौर्टी गार्मेंट जो है वो किसी वक्त भी खत्म हो सकती है फिर एरन अटूल को मिदान में उतरना पड़ेगा एक बरपूर मेनद के साथ अगर यहां पर वो लिबरल सरकार को रिपलेस करना चाहते हैं बारहल अभी यहां पर एलेक्शन की फजा है कोई डेट नहीं है कोई सिचुएशन नहीं है सूर्देहाल के साथ तफसरे लेकर आते रहेंगे आकर में बार चित होगी अमरीका के ऐलेक्शन की गर्मा गर्मी के हφाले से अमरीका का ऐलेक्शन अपनी गर्मा गर्मी की इंतहाओं को चूर रहा है और सदर्ट ट्रम्प ने बहुत ही हाल ही में अपनी एक तक्रीर में जो उनों ने एक मजमा में नौर्ट कारलाइना में की उसमें वो क्या कहते हैं खुलकर वो बोलते हैं सुनी और देखिये Over the last three and a half years we've secured America's borders fixed our broken trade deals and they were broken like you've never seen they weren't even broken they were bad they were bad from day one rebuilt the awesome power of the United States military obliterated the ISIS caliphate 100% fact I got it down to 98% remember a year and a half ago I got हैंने खुनाब सक ihan सकतis कि झांट पार्णाफ कि एसकी और शलिया हमुरे के घजेर、 जवैंचाँ इसले अवरा घड को अवरा कंवेध पितू अवर खंनि एन्हाट चूॉक को एजे हैं एmal buy te ए実kin बरहे यह एमुचे हूं चार्म नवरे का प्रहों है नही Tabii्ज हर अचीं को और रख है अचीं करशे ऱ देनी हो of our country and probably in the history of your state if your governor ever opens up but hopefully you're gonna have Dan Forrest you're not gonna have the war सदर्ट ट्रंप ने नॉर्थ कैरलाइना की रैली में खताब करते हुए दो बातों पर खास दो पर फाक्स दिया और यही उनकी दो बातें उनके इलेक्शन की एक तरह से मैनिफेस्टो बनी हुई है उन्होंने का कि एकॉनमी हमने मजबूत की मजीद करेंगे अगर आपने हमें रियलेक्ट किया आइसिस के खात्मे की बात की उन्होंने का ये 98% खात्मा की मैंने बात पिछले साल की थी अब 100% खात्मा हो चुका है हम अपने टूप्स को वापस लाएंगे सदर ट्रम्प मेक अमेरिका ग्रेट अगें और साथ साथ अमेरिका फर्स्ट की बात करते हैं देखते हैं कि अमेरिकंज उनको एक बार फिर चांस देते हैं या नहीं देते कंटेंपरेरी इशूज पर आज मेरा तफसरा देखने और सुनने का बहुत शुक्रिया हम हर वीक एक कंटेंपरेरी इशूज पर एक खसूसी राउंड अप लेकर आते हैं टैग टीवी पर ताहिर गोरा का आप सब को नमसकार साथ सरीकाल और खुदा आफ़ेश यूट्यूब पर टैग टीवी का चैनल सबस्क्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन का बटन भी दबाएएं किसी किसम का चैलेंजिंग जमाना हो टैग टीवी अपने व्यूज और न्यूज लाने में देर नहीं करता आपका तावन भी हमें चाहिए टैग टीवी को अगर आप स्पॉंसर्स कर सकें आप इश्टहार दे सकें तब भी हम आपके बहुत शुकर गुजार होंगे